आज के खबरनामा के प्रायोजक हैं Shri Krishna group of institutions, Ahmednagar, Sitapur.
नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूं पंकज सिंह गौर। पेश हैं सीतापुर की सुर्खियों वाला खबरनामा। बारिश के मौसम में बुधवार रात चली तेज हवाओं से सौभाग्य योजना की पोल खुल गई। जनपद के कई हिस्सों में जर्जर लाइन हवा के झोंकों को बर्दाश्त नहीं कर पाई। कहीं लाइन पर पेड़ गिर गए तो कहीं तार आपस में टकराकर टूट गए और बिजली गुल हो गई। पुराने सीतापुर सहित शहर के Lal Kurti, Sudamapuri, head post office, Aryanagar, आंख अस्पताल रोड, हरदोई चुंगी, नेपालापुर आदि मोहल्ले अंधेरे में डूब गए। उधर मिश्रिक, नैमिस, महमूदाबाद, रामपुर मथुरा व बिस्वा में भी विद्युत आपूर्ति ठप हो गई। करीब पंद्रह घंटे बिजली नहीं आई। शहरी क्षेत्र में लोग पानी को तरस गए। इन्वर्टर भी जवाब दे गए। अधीक्षण अभियंता सीपी यादव ने बताया कि आंधी से हुए नुकसान को रिकवर करने के लिए विभागीय कर्मचारी भोर से ही पूरी शिद्दत से जुट गए थे। कई जगहों की बिजली आपूर्ति को बहाल कर दिया गया है। कोरोना की रोकथाम के लिए चल रही कवायद का असर होता नहीं दिख रहा है। समय के साथ कोरोना के आंकड़े उछलते ही जा रहे हैं। गुरुवार को सीतापुर में बत्तीस नए मरीज मिले हैं। इनमें सर्वाधिक सात शहर के और छह महोली के हैं। शहर के मोहल्ला विजयलक्ष्मी नगर, ऑफिसर्स कॉलोनी, पुराने सीतापुर में करबला के निकट व अंबिकापुरम, आनंद नगर में एक एक मरीज मिला है, जबकि तीन मरीज शहर के अन्य मोहल्लों के हैं। सिधौली के खरवलिया व अलदादपुर में पांच मरीज निकले हैं। सिधौली के ही बागवानी टोला में एक मरीज मिला है। महमूदाबाद के बदपुआ व बेलदारी टोला में तीन कोरोना संक्रमित मिले हैं। खैराबाद के सुजावलपुरवा, नैमिस के उत्तरी वार्ड व बिस्वा में एक एक केस निकला है। इसके अलावा क्वीन मेरी लखनऊ में भर्ती जिला की एक महिला भी पॉजिटिव मिली है। एक केस जनपद के अन्य हिस्से का है। गुरुवार को कस्बे में एक ही परिवार के चार समेत छह नए केस मिलने से हड़कंप मच गया है। सभी मरीज दो दिन पहले कोरोना पॉजिटिव मिले मिठाई वाले के संपर्क में आए थे। एसडीएम महोली शशिभूषण राय ने मरीजों से जुड़े इलाकों को हॉट स्पॉट बना दिया है। एसडीएम ने जनमानस से एहतियात बरतने का आह्वान किया है और पुलिस बल को कस्बे में सख्ती बरतने के निर्देश भी दिए हैं।
कोरोना की रोकथाम में प्रशासन लापरवाही से बाज नहीं आ रहा है। रेउसा में बनाए गए हॉटस्पॉट खंड विकास कार्यालय में बड़ी लापरवाही देखने को मिल रही है। कार्यालय में पूरा दिन बिना रोक टोक आवागमन चल रहा है। बुधवार को चौहत्तर लोगों की रैपिड एंटीजन जांच हुई थी। इनमें 28 वर्षीय एडीओ सहकारिता की जांच पॉजिटिव निकली है। बीडीओ हनुमान प्रसाद मिश्र ने कार्यालय को दो दिन के लिए कंटेनमेंट कर दिया था। सूत्रों की माने ब्लॉक को सैनिटाइज भी नहीं कराया गया है। यूं तो रेउसा विकास क्षेत्र के लगभग सभी मार्ग खस्ताहाल हैं। इनमें भिठौली जहांगीराबाद का हाल कुछ ज़्यादा ही खराब है। जगह जगह गड्ढे हैं और उनमें पानी भरा रहता है। रोजाना कई राहगीर गिरकर चोटिल होते हैं। इस रास्ते से सेवता, गुड़रुआ, चंद्रसेनी, देवरिया, तंबौर, कनकारी, भिठौली, सुपौली आदि गांवों की करीब बीस हजार आबादी आवागमन करती है। तहसील व जिला मुख्यालय तक पहुंचने के लिए भी यही मुख्य रास्ता है। ग्रामीण लक्ष्मी नारायण, बबलू, नटनागर, आशीष, रहीम, कलीम ने बताया कि रास्ता सही न होने से बहुत परेशानी हो रही है। महमूदाबाद कस्बा वासियों के लिए खुशखबरी है। अब कस्बे की करीब साठ हजार आबादी को कूड़े के ढेर से पूरी तरह निजात मिल जाएगी। दरअसल कूड़ा निस्तारण के लिए पालिका क्षेत्र के खिंदौरा मोहल्ले में मटेरियल रिकवरी फैसिलिटी सेंटर बनेगा। यहां गीले कूड़े से खाद भी बनाई जाएगी। ईओ महमूदाबाद शैलेंद्र दुबे ने बताया, इस प्रोजेक्ट पर 48 लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। भगवान श्री राम मंदिर की नींव पूजन पर विश्व हिंदू महासंघ ने पीएम मोदी को बधाई पत्र भेजा है। प्रदेश अध्यक्ष भिखारी प्रजापति, जिला अध्यक्ष अनुराग मिश्र, जिला प्रभारी अजय विश्वकर्मा, जिला उपाध्यक्ष मनीष मेहरोत्रा, राजेश व सत्येंद्र सिंह चौहान, जिला महामंत्री आलोक शुक्ल, जिला मंत्री नरेश पांडे, जिला संयोजक एसपी कटियार, नगर अध्यक्ष योगेश शुक्ल और राजू वाजपेयी ने बताया कि देश सदियों से मंदिर निर्माण की प्रतीक्षा कर रहा था। पीएम मोदी और सीएम योगी ने मिलकर करोड़ों लोगों की भावनाओं की पूर्ति नींव पूजन करके की है। पारंपरिक खेती से हटकर किसानों का रुझान अब केले की खेती की तरफ बढ़ने लगा है। वह बड़े पैमाने पर केले की खेती कर रहे हैं। नेरी कला के निबाहरी निवासी देवेंद्र यादव ने दो हेक्टेयर में 2250 पौधे रोपे थे, जिसकी फसल अब तैयार हो गई है।
उचित मूल्य मिलते ही वह फलों की बिक्री करेंगे। देवेंद्र ने बताया कि फसल तैयार होने में चौदह महीने लगे हैं। रोपाई से लेकर अब तक तीन लाख दस हजार रुपए की लागत लग चुकी है। कोरोना काल में ऑनलाइन शिक्षा में अग्रवाल पब्लिक इंटर कॉलेज व Shivam Agarwal memorial degree college नए आयाम गढ़ रहा है। दोनों संस्थाएं लेटेस्ट गूगल क्लासरूम ऐप से विद्यार्थियों को पढ़ा रही हैं। मैनेजिंग डायरेक्टर मंजू जिंदल ने बताया कि गूगल क्लासरूम ऐप के सकारात्मक परिणाम मिल रहे हैं। इस ऐप की सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें शिक्षक और विद्यार्थी बिल्कुल परंपरागत क्लासरूम की तरह ही अध्ययन करते हैं। भगवान राम मंदिर की नींव पूजन को लेकर जैन समाज हर्षित है। अयोध्या में हुए कार्यक्रम में पीठाधीश्वर स्वामी रविंद्र कीर्ति को जैन समाज के प्रतिनिधि के तौर पर बुलाया गया था। उन्होंने eye india से खास बात करते हुए बताया कि मंदिर निर्माण से सांस्कृतिक, सामाजिक, धार्मिक व आर्थिक लाभ होगा। पीएम मोदी व सीएम योगी ने मंदिर की नींव नहीं बल्कि देश के स्वर्णिम भविष्य की नींव रखने का काम किया है। नींव पूजन पर जैन समाज के पूर्व अध्यक्ष मनोरंजन जैन, पारस जैन, राहुल जैन, चंद्र कुमार जैन, प्रणय जैन, नमन जैन आदि ने भी खुशी जाहिर की है। महाराजा छिता पासी के किले पर पासी समाज का जमावाड़ा हुआ। यहां आयोजित जन मिलन कार्यक्रम में समाज की बेहतरी को लेकर मंथन किया गया। इलाहाबाद से आए बहुजन आवाम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हर्षवर्धन ने बताया कि शिक्षा एक ऐसा हथियार है जिससे समाज में व्याप्त कुरीतियों को खत्म किया जा सकता है। एमसी भार्गव ने पासी समाज से बच्चों को शिक्षित करने का आह्वान किया। कार्यक्रम में अनिल भार्गव, सुरेंद्र राजवंशी, निर्मला भार्गव आदि मौजूद रहे। गांजरी क्षेत्र में बाढ़ का पानी गांव से उतरने लगा है। इसी के साथ क्षेत्र में संक्रामक बीमारियों का दौर शुरू हो गया है। लहरपुर तहसील के ग्राम नकहा के दर्जनों परिवार सर्दी, जुकाम, खांसी व बुखार से पीड़ित हो गए हैं, लेकिन सेहत महकमा तंद्रा में लीन है। ग्रामीण जितेंद्र भार्गव ने बताया कि किस तरह शारदा के तेज धार में मार्ग कट गए हैं, जिनमें पानी भरा है। ऐसे में ग्रामीण अस्पताल भी नहीं जा पा रहे हैं। राहत के नाम पर अभी तक सिर्फ एक बार खाद्यान्न किट मिली है।
बाढ़ पीड़ितों को राहत पहुंचाने के लिए विधानसभा क्षेत्र सेवता के पूर्व विधायक महेंद्र कुमार सिंह झीन बाबू की मुहिम गुरुवार को भी जारी रही। उन्होंने दिनेश प्रताप सिंह, सुरेश सिंह, सीताराम यादव, पिंटू सिंह, अमित, मोनू, राजू सिंह, भवन लाल पाल आदि कार्यकर्ताओं के साथ रंडा कोडर, राजपुर, बैजवारी व मुजेहना का भ्रमण किया और पीड़ितों को राहत सामग्री उपलब्ध कराई। इस दौरान पूर्व विधायक ने शासन प्रशासन पर पीड़ितों की अनदेखी करने का आरोप लगाया। उन्होंने बताया कि राहत सामग्री बांटने में भेदभाव किया जा रहा है। घाघरा नदी का जलस्तर लगातार घट रहा है। नदी खतरे के निशान से 30 सेंटीमीटर नीचे चली गई है। जलस्तर कम होने से नदी का कटान शुरू हो गया है। महमूदाबाद के अंगरौरा व परमगोड़ा में कटान हो रहा है। संतोष, कल्लू, लाल, मोहन के करीब आठ बीघे खेत नदी की धारा में समा गए हैं। अखरी से पंडितपुरवा जाने वाले मार्ग पर बनी पुलिया भी कटने की कगार पर है। इस पुलिया के कट जाने से करीब दर्जन भर गांवों का संपर्क टूट जाएगा। नदी अखरी व शुक्लनपुरवा में भी कटान कर रही है। कृषि विज्ञान केंद्र अंबरपुर की ओर से सिधौली में आयोजित कार्यशाला गुरुवार को बेमौसमी सब्जियों की खेती की जानकारी देने के साथ ही खत्म हो गई। वरिष्ठ वैज्ञानिक एवं केंद्र के अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश सिंह ने बेमौसमी सब्जियों की खेती का महत्व, प्रमुख फसलें एवं उनकी प्रजातियों के बारे में किसानों को बताया। उमेश कुमार सिंह खाद एवं उर्वरक प्रबंध और कार्बनिक खादों के निर्माण के बारे में जानकारी दी। अनुभव त्रिवेदी ने सब्जियों की खेती और सरकारी योजनाओं के बारे में बताया। उप मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी सिधौली डॉक्टर गोपेश कुमार श्रीवास्तव ने बकरी पालन पर जोर दिया। पशु चिकित्सा अधिकारी अटरिया डॉक्टर ए के वर्मा ने मुर्गी पालन पर विस्तार से जानकारी दी। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, आप देखते रहिए खबरनामा।
लहरपुर के समाज सेवियों ने कार सेवकों का सम्मान किया। कस्बे के राम जानकी मंदिर में आयोजित समारोह में उमेश मल्होत्रा, कमल टंडन, वीरेंद्र पुरी, अशोक कपूर, गोपाल तिवारी, माधव पाठक, माता प्रसाद रस्तोगी, दीपक टंडन, राम प्रकाश गुप्ता, बांके बिहारी रस्तोगी, गोपाल टंडन, बलराम सिंह, राजुल मल्होत्रा, ताराचंद्र, प्रमोद कपूर, अजय मिश्रा, ब्रजकिशोर शुक्ला, शिव कुमार गुप्ता, महेश जायसवाल, उमेश पुरी व नारायण मल्होत्रा को रामचरितमानस व अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया गया। संचालन भाजपा नेता भगवान दीन त्रिवेदी ने किया। मंदिर को झालरों से सजाया गया। कार्यक्रम में विधायक प्रतिनिधि सदस्य जिला पंचायत उमा शंकर वर्मा, भाजपा जिला उपाध्यक्ष राजेश्वर दयाल रस्तोगी, रमानंद अवस्थी, रामानंद अवस्थी, धर्मेंद्र पांडे, पूर्व नगर अध्यक्ष मनोज गुप्ता, उत्तम वर्मा, अमित पाठक, निर्भय पांडे, चिंटू मिश्रा, कन्हैया मल्होत्रा आदि मौजूद रहे। लहरपुर के बेहटा ब्लॉक के सिंहपुर गांव में शारदा की बाढ़ में सैकड़ों एकड़ फसल तबाह हो गई। खेतों में नाव चलने की नौबत आ गई। किसानों का कहना है कि पानी अचानक बढ़ा है, प्रशासन ने इसकी सूचना पहले से नहीं दी थी। कांग्रेस पार्टी ने जमीनी स्तर पर पार्टी को मजबूत करने की कवायद शुरू कर दी है। गुरुवार को पार्टी कार्यालय पर आयोजित कार्यकर्ताओं को वार्ड प्रभारी नियुक्त किया गया। शहर अध्यक्ष संतोष भार्गव ने शहर उपाध्यक्ष धीरेश कश्यप, अनुज सिंह चौहान, सहवेज मुख्तार, रिजवान खान, रूप किशोर, आशुतोष वाजपेयी, सुरेश भारती, प्रदीप रावत, इमरान अली आदि को अलग अलग वार्ड का प्रभारी नियुक्त किया। पूर्व एमएलसी हरीश वाजपेयी, सुरेश गुप्ता, नंदकिशोर पहवा, अशोक सिंह मुन्ना, विनीत दीक्षित, फरहाद बेग सनी, आशीष मिश्रा, कयूम अंसारी, मंजरी राही, शैलेंद्र सिंह, प्रेमलता शुक्ला, मीना मिश्रा, राजेंद्र निगम, श्याम राठौर व कल्लन खां को सलाहकार समिति में स्थान दिया गया। पत्नी को विदा न करने पर शराबी पति द्वारा उसे बांके से अधमरा किए जाने के मामले में फिलहाल घायल पत्नी की हालत सामान्य बताई जा रही है। बता दें, बुधवार रात रेउसा महादेवा सुपौली में 25 वर्षीय जूली को उसका पति भरोसे विदा कराने आया था।
लेकिन ससुराली जन जूली को विदा करने से मना कर रहे थे। शराब के नशे में भरोसे ने जूली को बांकों से मार मार कर अधमरा कर दिया था। जूली को सीएससी से जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया था। आरोपी पति को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। देर रात पूर्व विधायक सेवता महेंद्र सिंह झीन बाबू भी पीड़िता का हाल जानने पहुंचे। सीओ बिस्वा पीयूष सिंह ने बताया कि पत्नी की स्थिति सामान्य है, आरोपी पर केस दर्ज कर लिया गया है। सिधौली के अहमदपुर जट गांव के निकट अज्ञात वाहन की टक्कर से 50 वर्षीय मजदूर की मौत हो गई। गड़िया हसनपुर निवासी 50 वर्षीय हिल्लू रावत गुरुवार सुबह मजदूरी करने गया था। अहमदपुर निकट स्थित मौरंग मंडी के पास किसी अज्ञात वाहन ने उसे कुचल दिया। ग्रामीणों की सूचना पर पुलिस पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। गुरुवार को चली तेज हवा के बीच पेड़ की डाल गिरने से एक महिला की दबकर दर्दनाक मौत हो गई। तहसील बिस्वा के गांव अहिरनपुरवा निवासी 45 वर्षीय कांति देवी गुरुवार दोपहर करीब एक बजे शौच के लिए खेत गई थी। वापस आते समय आम के सूखे पेड़ की डाल टूटकर कांति के ऊपर गिरी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। घटना की सूचना प्रधान द्वारा एसडीएम बिस्वा सुरेश कुमार को दे दी गई है, जिन्होंने शासन द्वारा सहायता उपलब्ध कराने की बात कही है। शहर कोतवाली इलाके के गांव डीहपुरवा निवासी 19 वर्षीय रोशन का शव आम की बाग में लटकता मिला। मृतक के पिता प्यारेलाल ने उमरी गांव निवासी असरफी रामहेत जीतू प्रताप पर हत्या किए जाने का आरोप लगाया है। प्यारेलाल के मुताबिक सुबह ही आरोपियों ने उसकी फसल को जबरन काट लिया था। कोतवाल टीपी सिंह ने बताया, प्रथम दृष्टया मामला आत्महत्या का लग रहा है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद कार्रवाई की जाएगी। मिश्रिख कोतवाली पुलिस ने डेढ़ किलो गांजे के साथ एक अभियुक्त को दबोचा है। कोतवाल इंद्रजीत सिंह ने बताया कि दिलसाद पुत्र लियाकत निवासी बीबीपुर मिश्रिख को बीबीपुर चौराहे से गिरफ्तार किया गया। डेढ़ किलो गांजा बरामद हुआ। अभियुक्त को जेल भेजने की कार्रवाई की गई है। शहर कोतवाली पुलिस के सिपाहियों द्वारा निर्दोष किसान को अवैध पेड़ कटान के मामले में गिरफ्तार करने का अजब गजब मामला सामने आया है।
दरअसल शाहमौली चौकी क्षेत्र निवासी पिंकू ने पुलिस को सूचना दी थी कि निजामाबाद गांव में मुन्ना लाल व सियाराम आम की बाग पर आरा चला रहे हैं। शाहमौली चौकी के सिपाही मौके पर पहुंचे और बाग में काम कर रहे निर्दोष किसान रामचंद्र को चौकी ले आए। किसान बार बार अपनी बेगुनाही का सबूत देता रहा, लेकिन पुलिस पांच घंटे तक रामचंद्र को चौकी पर बिठाए रखा। मामले ने तूल पकड़ा तो शहर कोतवाल टीपी सिंह चौकी पहुंचे और निर्दोष किसान को छोड़कर सिपाहियों को फटकार लगाई। साथ ही बताया कि असली दोषियों पर जल्द कार्रवाई की जाएगी। मियाद खत्म होने के चलते डीएम अखिलेश तिवारी ने जनपद के 11 स्थानों को हॉट स्पॉट से मुक्त कर दिया है और नए मरीज मिलने पर दो स्थानों को हॉट स्पॉट बनाया गया है। जिलाधिकारी ने बताया, सदर तहसील के ग्राम कनवाखेड़ा व शहर के मोहल्ला रामनगर को हॉट स्पॉट बनाया गया है। वहीं तहसील लहरपुर के मोहल्ला काजी टोला, शहर के मोहल्ला शास्त्री नगर, कजियारा, घूरामऊ, खूबपुर व रामकृष्णपुरी, हरगांव के मोहल्ला रामनगर और गांव बेहमई व ढोलई कला, एलिया के भवानीपुर, मिश्रिक के मोहल्ला खाकी सराय को हॉट स्पॉट से मुक्त कर दिया गया है। पर्यावरण के प्रति अधिकारी सजग नहीं हैं। अधिकारी समय पर सूचनाएं भी उपलब्ध कराना मुनासिब नहीं समझते। इसकी बानगी गुरुवार को कलेक्ट्रेट सभागार में हुई जिलाधिकारी की बैठक में देखने को मिली। Solid waste management, plastic waste management, e waste management, construction waste management और बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट की सूचनाएं न उपलब्ध कराने पर जिलाधिकारी ने संबंधित विभागों के जिम्मेदारों को फटकार लगाई। उन्होंने अधिकारियों से जलाशयों, वेटलैंड, तालाबों एवं झीलों की कार्य योजना भी तलब की। इसके बाद जिलाधिकारी ने खनन विभाग की समीक्षा करते हुए खनिज न्यास की धनराशि से बाढ़ पीड़ित तहसीलों में सामुदायिक केंद्र बनाने का आदेश दिया। इस बैठक में मुख्य विकास अधिकारी संदीप कुमार, नगर मजिस्ट्रेट पूजा मिश्रा, उप जिलाधिकारी सदर अमित भट्ट, प्रभागीय निदेशक सामाजिक वानिकी डॉक्टर अनिरुद्ध पांडे आदि अधिकारीगण मौजूद रहे। थाना सकरन क्षेत्र से एक घिनौनी वारदात सामने आई है, जहां एक आठ वर्षीय मासूम बच्ची के साथ गांव के ही 19 वर्षीय युवक ने दुष्कर्म किया। गुरुवार सुबह 9 बजे मासूम बच्ची खेत की ओर गई थी, तभी घात लगाए गांव के ही जगमोहन पुत्र छैल बिहारी ने बच्ची को खेत में खींचकर दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया। आरोपी मौके से फरार हो गया। देर शाम घटनास्थल पर पहुंचे एसपी आरपी सिंह ने बताया, केस दर्ज कर लिया गया है, जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
शहर के साथ ही बिस्वा तहसील क्षेत्र में शुक्रवार को भी बिजली रुलाएगी। सुबह 10 से 12 बजे के बीच बिजली गुल रहेगी। अशासी अभियंता विद्युत पारेषण खंड देवेंद्र सिंह ने बताया कि पावर हाउस के केबीए ट्रांसफार्मर में स्पार्किंग देखी गई है। शुक्रवार को इस समस्या को दूर किया जाएगा। इससे जुड़े क्षेत्रों की बिजली गुल रहेगी। नगर पालिका मिश्रिख के बाद अब नगर पंचायत तंबौर की अध्यक्षा शहनाज बेगम पर अधिकार सीज होने की तलवार लटक गई है। अशासी अधिकारी उमेश कुमार सिंह ने नगर पंचायत अध्यक्षा के पति झब्बन बेग पर नगर पंचायत के कार्यों में बाधा डालने का आरोप लगाया है और अध्यक्षा शहनाज बेगम को हटाकर प्रशासक नियुक्त किए जाने की संस्तुति करते हुए प्रभारी अधिकारी स्थानीय निकाय को पत्र लिखा है। ईओ ने अध्यक्षा व उनके पति के साथ ही पूर्व लिपिक सुभान अली के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई करते हुए वसूली किए जाने की भी संतुष्ट की है। उधर अध्यक्षा के प्रतिनिधि जब्बन बेग ने बताया कि ईओ जनहित के कार्यों की अनदेखी कर रहे हैं। ऐसे में ना तो कस्बे की सफाई हो पा रही है और न ही अन्य कार्य। ईओ उन पर दबाव बनाने के लिए फर्जी शिकायतें किया करते हैं। सरकारी मशीनरी बाढ़ पीड़ितों तक राहत पहुंचाने में पूरी तरह कामयाब नहीं हो रही है। गुरुवार को सतोही नकहा, मीतमऊ व परेवा गांव के ग्रामीणों ने केरोसिन तेल दिए जाने की मांग के समर्थन में हाथों में केन लेकर प्रदर्शन किया। ग्रामीण उदय प्रताप भार्गव ने बताया कि चारों गांवों के छियानवे लोगों को मिट्टी का तेल नहीं मिला है। ऐसे में बाढ़ के सैलाब में फंसे पीड़ितों को बहुत तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है। यह था आज का खबरनामा। देखते रहिए eye india और मुझे दीजिए इजाजत। शुभ रात्रि, शब्बा खैर।
आज के खबरनामा के प्रायोजक थे Shri Krishna group of institutions, Ahmednagar, Sitapur.